StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable.
Hello team, my name is Pritesh Maturkar. Today I am presenting you all a demo session with regards to the two most important geopolitical theories. तो आज मैं आप सभी के लिए एक ऐसी थ्योरी लाया हूँ जिस थ्योरी को पढ़कर, जिस थ्योरी को एनालाइज कर कर, जिस थ्योरी को समझकर आप प्रेजेंट डे जो चीज़ें चल रही है इस दुनिया में वो आसानी से समझ पाएंगे। एंड मुझे बेहद खुशी हो रही है कि geography एक ऐसा डिसिप्लिन है, geography एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप प्रैक्टिकलिटी में यूज़ कर सकते हैं, जिसको आप पढ़ के प्रेजेंट सिचुएशंस में क्या हो रहा है ये समझ सकते हैं। एंड वो एक बहुत अच्छी कहावत है, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, कि इतिहास खुद को दोहराता है, first as tragedy then at farce. तो आज वही कहावत फिर से सच हो चुकी है with regards to Russia and Ukraine. तो ये जो theories है geopolitical theories, हम लोग दो theories पढ़ेंगे। पहली थ्योरी रहेगी Mackinder की, दूसरी थ्योरी रहेगी निकोलस Spykman की। तो ये जो जो theories है, ये दोनों theories बेसिकली ऐसी theories है जिन्होंने दुनिया को बताया कि देखो अगर आपके पास ज़मीन है एंड अगर आपके पास जो ज़मीन है वो जियोपॉलिटिकली बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट ज़मीन है, अगर आपका जो लोकेशन है, जिस लोकेशन पे आपकी ज़मीन है, अगर वो लोकेशन बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है एंड सोने पे सुहागा, अगर आपके पास उस लोकेशन पे, उस ज़मीन पे रिसोर्सेस है, तो आप पूरे दुनिया पे राज कर सकते हो। तो अगर आप हिस्टोरिकली उठा के देखोगे तो जो बड़े-बड़े बैटल्स हुए हैं दुनिया में, जो बड़े-बड़े युद्ध हुए हैं दुनिया में, वो बेसिकली इन्हीं चीज़ों के लिए हुए हैं कि ऐसी ज़मीन को जीतना है, ऐसी ज़मीन के ऊपर कब्जा करना है जिसका लोकेशन अच्छा रहे एंड जिसमें क्या है, भरपूर रिसोर्सेस रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो the first theory which I will be discussing with you all in terms of geopolitics, and ये दुनिया की सबसे पहली geopolitical theory थी। तो it was a theory given by Mackinder. Mackinder. The theory's name is called as Heartland theory. Heartland theory कहते हैं इसे। ओके, नाम में ही हार्ट है, ठीक है। तो बहुत अच्छे से ये थ्योरी हम लोग पढ़ेंगे कि ऐसा क्या है कि इसका नाम Heartland पड़ गया, कि क्यों ये किसी चीज़ का दिल बन गया। ओके, तो Mackinder ने ये सबसे पहली थ्योरी दी दुनिया की, जिसे हम लोग geopolitical theory में सबसे उम्दा स्तर पर मानते हैं। ये जो थ्योरी थी Mackinder की, ये दो रिविजन्स में दी गई। तो सबसे पहला रिवीजन जो हुआ था वो हुआ था 1919 में। आप अब सब जानते हैं 1919 में जो पहला वर्ल्ड वॉर था वो ख़त्म हो चुका था एंड 1919 में बेसिकली ट्रीटी ऑफ वर्सालिस जो थी वो साइन हुई थी। तो दो मॉडिफिकेशंस थे। सबसे पहला था 1919 का मॉडिफिकेशन जिसमें Mackinder ने Heartland का कंसेप्ट डाला।
तो Heartland का कंसेप्ट पहले से नहीं था Mackinder के थ्योरी में, वो 1919 में आया। एंड जो सेकंड रिवीजन हुई, सेकंड रिवीजन हुई 1943, 1943 में, एंड इसमें Mackinder ने कंसेप्ट दिया मिडलैंड बेसिन का। इसमें Mackinder ने कंसेप्ट दिया मिडलैंड बेसिन का। तो ये जो दो मॉडिफिकेशंस है Mackinder के 1919 के और 1943 के, ये दोनों मॉडिफिकेशंस एक पर्टिकुलर थ्योरी पे बेस्ड है। उस थ्योरी का नाम है जियोपॉलिटिकल पाइवोट ऑफ हिस्ट्री, जो Mackinder ने एक पेपर लिखा 1904-1905 में। तो चलिए हम लोग वो बुक पढ़ते हैं, वो पेपर पढ़ते हैं जिसमें Mackinder ने ये चीज़ें एक्सप्लेन कर रखी है। तो एक बुक लिखी गई थी Mackinder तरफे, वो बुक का नाम है जियोपॉलिटिकल पाइवोट ऑफ हिस्ट्री। वो बुक पब्लिश की गई थी 1904 1905 में। ओके, वो बुक का नाम है geopolitical, geopolitical pivot of history, geopolitical pivot of history. तो इसमें Mackinder कुछ चीज़ें बोलते हैं, उनकी कुछ धारणाएँ हैं, उनके कुछ अजम्पशंस हैं। तो चलिए जानते हैं कि वो धारणाएँ क्या है, Mackinder कहना क्या चाहते हैं कि जियोपॉलिटिकल पाइवोट बेसिकली होता क्या है। तो Mackinder जो थे उनका मानना था कि उस वक्त 1904 1905 में यूरेशिया एंड अफ्रीका ये ऐसे दो बड़े लैंडमास थे, ऐसे जो बड़े कॉन्टिनेंट्स थे जिसमें दुनिया की अधिकतर पॉपुलेशन रहती थी। एंड ये दोनों लैंडमास अगर आप कंबाइन कर देंगे तो ये तीन चौथा हिस्सा बन जाता है पूरे धरती के लैंडमास का। तो Mackinder के लिए जो बाकी लैंडमास था धरती का वो काफ़ी इनसिग्निफिकेंट हो चुका था। अगर मैं आपको ये एटलस के तौर पे पढ़ के दिखाऊं तो चलिए एटलस का भी हम लोग थोड़ा सा यूज़ कर लेते हैं ताकि हमें ये थ्योरी और अच्छे से समझे। तो अगर मैं धरती का मैप खोल रहा हूँ आपके आगे, this is basically the Mercator projection. हम लोग ये जो प्रोजेक्शन रहता है जिसका आप एटलस अभी देख पा रहे हो, इसको हम लोग मर्केटर प्रोजेक्शन कहते हैं। तो अगर हम 1904-1905 में गए तो उस वक्त क्या सीन था, उस वक्त बेसिकली चल क्या रहा था? क्या America, North America and South America picture में थे? नहीं थे। नॉर्थ अमेरिका पिक्चर में कब आया? पहले वर्ल्ड वॉर के बाद में, उसके पहले तो नॉर्थ अमेरिका पिक्चर में नहीं था। तो Mackinder के लिए कौन सी लैंडमास सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी? For Mackinder the most important landmass was Eurasia and Africa. तो ये दो लैंडमास उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। बाकी पूरे जो लैंडमास थे, जैसे नॉर्थ अमेरिका हो गया, साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, ये सारे लैंडमास उनके लिए इनसिग्निफिकेंट थे। क्यों? क्योंकि पूरे धरती का तीन चौथा लैंडमास यहाँ पे है एंड पूरी धरती की मैक्सिमम पॉपुलेशन उस वक्त यहीं पे रहती थी।
एंड Mackinder ने इसी वजह से वर्ल्ड को डिफरेंट डिफरेंट आइलैंड्स में ग्रुप किया, डिफरेंट डिफरेंट लैंड जोन्स में ग्रुप किया। हेंस वो जो थ्योरी थी, जो बुक था जियोपॉलिटिकल पाइवोट ऑफ हिस्ट्री, उसमें जो पाइवोट शब्द है, ये पाइवोट बेसिकली एक एरिया का नाम है जो Mackinder ने डिफाइन किया। तो Mackinder ने अपने 1904 की किताब में कंसेप्ट दिया, the concept of world islands. तो चलिए जानते हैं Mackinder के हिसाब से वर्ल्ड आइलैंड्स कौन से कौन से है, पाइवोट एरिया कौन सा कौन सा है। तो चलिए, सो, सबसे पहला एरिया जो Mackinder ने डिफाइन किया, जिसके ऊपर ये नाम लिखा गया है geographical pivot of history. So the first area is the pivot area. So according to Mackinder कौन सा है pivot area? So pivot area जो है वो रशिया का ईस्ट पार्ट आता है। तो अगर हम इस मैप में देख रहे हैं कि पाइवोट एरिया कौन सा आ सकता है, सो, जो मैं अभी मार्क कर रहा हूं ये बन जाता है हमारा पाइवोट एरिया, ये बन जाता है हमारा पाइवोट एरिया, जिसमें रशिया का साइबेरिया आता है। ये पूरा रशिया का साइबेरिया, ये पूरे रशिया का साइबेरिया आएगा। इसमें आपके रशिया के स्टेपी रीजन आएगा। स्टेपी मीन्स जो रशिया एंड कजाकिस्तान के बीच में जो ग्रासलैंड्स है, वो ग्रासलैंड्स है, उनको हम लोग स्टेपी कहते हैं। They are the temperate grasslands of Eurasia. And जो स्टेपी ग्रासलैंड्स है वो ग्रासलैंड्स बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है एग्रीकल्चर के लिए। तो इसलिए ये जो एरिया है इसे Mackinder ने पाइवोट एरिया कहा। क्यों? Because ये रिसोर्सेज से काफ़ी ज़्यादा भरपूर है। यहाँ पे आपको ताइगा फॉरेस्ट मिलते हैं, यहाँ पे आपको एग्रीकल्चर सपोर्ट है। एंड अगर आप किसी एरिया को बहुत महत्वपूर्ण मानते हैं तो जाहिर सी बात है उसकी सिक्योरिटी भी उतनी होनी चाहिए। तो ये जो पाइवोट एरिया था साहब, ये पाइवोट एरिया कहीं से भी एक्सेसिबल नहीं है। क्यों नहीं है? Because north में आपके पास आर्टिक ओशन है जो हमेशा से फ्रोजन रहता है, वहां पे बर्फ है तो आप वहां से आ नहीं सकते हो। ओके, वेस्ट में क्या है आपके पास? यहाँ पे यूराल्स माउंटेन है रशिया को, जो रशिया को यूरोप से सेपरेट करते हैं। एंड ठीक इसके बीच में ये जो आप नदी देख पा रहे हैं, अगर मैं थोड़ा सा मैप को और जूम करूं तो आप ये जो नदी देख पा रहे हैं, ये नदी जो यूक्रेन में बह के आती है, तो this part यहाँ पे आपको एक मार्शी लैंड मिलता है, उसको हम लोग कहते हैं प्रिपेट मार्शेस, उसको हम लोग कहते हैं प्रिपेट मार्शेस। तो ये दलदल की जमीन है जहां से प्रिपेट नदी बहती है ईस्ट यूक्रेन से, एंड वो रशिया को सेपरेट करती है फ्रॉम द यूरोप से। सो वेस्ट से आपके पास क्या है? यूराल माउंटेन्स है जो रशिया को, ये एरिया को प्रिवेंट करते हैं वेस्ट से हमले की तरफ से। एंड आपके पास प्रिपेट मार्शेस है, दलदल की जमीन है तो आप जा नहीं सकते। नॉर्थ में आपके पास आर्टिक ओशन है। एंड अगर आप ईस्ट और साउथ में जाएंगे, अगर आप ईस्ट और साउथ में जाएंगे तो ईस्ट में आपके पास तो बहुत बड़ा पैसिफिक ओशन है जो एक नेचुरल बैरियर तौर के आप पे ऊपर बचा रहा है, एंड साउथ में भी जो ज़मीन है वो काफ़ी दुर्गम ज़मीन है, बहुत अंदर में है। साउथ में अगर आप जाएंगे तो आपके पास सेंट्रल एशियन डेजर्ट्स है, चाइना के डेजर्ट्स है, ये स्थान है जहाँ से आना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो पाइवोट एरिया जो था ये बेसिकली एक किले के तरह था, इसको लांघना, इसको कब्जा करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। इसी वजह से ये एरिया दुनिया का सबसे सिक्योर एरिया माना गया Mackinder के तौर पे एंड सबसे रिच एरिया माना गया। क्यों? लोकेशन के वजह से एंड रिसोर्सेज के वजह से। इसके बाद जो बाकी के एरियाज थे, Mackinder ने बाकी के एरियाज को दो पार्ट्स में विभाजित किया। तो जो पहला पार्ट था उसको हम लोग कहेंगे इनर क्रिसेंट। इनर क्रिसेंट जो है वो बेसिकली ये पाइवोट एरिया को छोड़ के जो यूरोप की बाउंड्री रहेगी, जिसमें हम लोग एशिया भी कंसिडर करेंगे, उसको हम लोग इनर क्रिसेंट कहेंगे। तो आप इनर क्रिसेंट के तौर पे अगर आप एरिया डिटोनेट करना चाहते, डिनोट करना चाहते, तो वो कुछ एरिया इस तरीके से जाएगा जहां पे आप सारी कोस्टल कंट्रीज देख रहे हैं। तो ये पूरा एरिया सहारा को छोड़ के, सहारा के ऊपर का ये पूरा area, this is called as inner crescent by Mackinder. Okay, this is called as inner crescent by Mackinder. And इसके बाद का जो भी बाहर का एरिया रहेगा, जिसमें नॉर्थ अमेरिका आ गया, साउथ अमेरिका आ गया, साउथ ऑफ सहारा आ गया, ऑस्ट्रेलिया आ गया, न्यूजीलैंड आ गया, इसको हम लोग आउटर क्रिसेंट कहेंगे। इसको हम लोग आउटर क्रिसेंट कहेंगे। ओके, एंड Mackinder ने क्या कहा कि he who controls East Europe, he who controls the pivot area controls the entire east of Asia. जो ये ईस्ट यूरोप को कमांड करते हैं वो पाइवोट एरिया को कमांड करते हैं, एंड जो पाइवोट एरिया को कमांड करते हैं वो पूरे दुनिया को कमांड कर सकते हैं। किस वजह से? Because of its locational advantage and because of its resource advantage. And अगर आप हिस्ट्री को उठा के देखेंगे, जो दुनिया के सबसे बड़े बड़े एम्पायर्स रहे हैं, जैसे मंगोल्स, ओटोमन्स, रशिया के जार, तो वो सारे बड़े बड़े एम्पायर इसी एरिया में बसे हुए थे। इवन ओटोमन एम्पायर भी जो था वो बेसिकली ये एरिया का नॉर्थ को प्रिवेंट करने के लिए बनाया गया था। तो जो बड़े-बड़े एम्पायर्स थे basically they were all the Central Asian and the Siberian empires. So Mackinder के हिसाब से जो एम्पायर इस एरिया को कंट्रोल करेगा वही एम्पायर पूरे देश पे, पूरे दुनिया पे साम्राज्य रखेगा। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली Mackinder का एक गलती हो गई Mackinder से, Mackinder से गलती इन द सेंस कि उन्होंने जो भी सी पावर्स थी उनको डिस्क्रेडिट कर दिया। Mackinder के हिसाब से जो सी एडवांटेज है वो टेम्पररी है, बट जो लैंड एडवांटेज है वो परमानेंट है। तो ये पहला कंसेप्ट ऑफ वर्ल्ड आइलैंड्स था जो Mackinder ने 1904-1905 में दिया। तो इसके बाद चलिए देखते हैं कि Mackinder ने जो 1919 मॉडिफिकेशन दिया उसका क्या मतलब रहा एंड उसके लिए हम लोग और क्या-क्या कर सकते हैं आगे में। <clears throat> <clears throat> सो, जो पहला मॉडिफिकेशन Mackinder ने दिया अपने थ्योरी में, वो मॉडिफिकेशन दिया Mackinder ने आफ्टर वर्ल्ड वॉर वन। क्यों आफ्टर वर्ल्ड वॉर वन Mackinder ने मॉडिफिकेशन देना चाहा? बिकॉज वर्ल्ड वॉर वन के बाद में क्या हुआ कि Mackinder को डर सताने लगा कि यार ये जो पाइवोट एरिया है इस पे अगर जर्मनी ने, इसमें अगर जापान ने कब्जा कर लिया तो, बिकॉज जर्मनी एक बड़ी पावर बनते जा रहा था एंड जापान, आप लोगों को पता है कि Japan is very infamous for ruthless killing, उसको हम लोग येलो पेरिल कहते हैं। तो Mackinder को थोड़ा सा डर सताने लगा कि यार अभी हम कैसा करें, अभी कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। Mackinder बेसिकली इंग्लैंड के आर्मी को हमेशा से वार्न करते आ रहा था कि आप देखो जर्मनी को कर्टेल करो, जापान को कर्टेल करो, अदरवाइज ये आपके सर के ऊपर चढ़ के बैठ जाएंगे, आप कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए Mackinder ने 1919 में मॉडिफिकेशन दिया। उस मॉडिफिकेशन का नाम था democratic ideals of reality, democratic ideals of reality. And इसी में Mackinder ने Heartland का जिक्र किया, democratic ideals of reality. And यही वो मॉडिफिकेशन था जिसमें Mackinder ने Heartland का जिक्र किया। अब ये मॉडिफिकेशन क्या था? तो क्या हुआ 1919 में जब वर्ल्ड वॉर वन खत्म हो गया, जब ट्रीटी ऑफ वर्सालिस साइन हुई, तो ट्रीटी ऑफ वर्सालिस जब साइन हुई तो क्या हुआ कि जर्मनी के ऊपर बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस लगाए गए, जर्मनी के ऊपर बहुत ज़्यादा पाबंदियां लगाई गई। उसमें से एक बहुत बड़ी पाबंदी ये थी कि जर्मनी खुद खुद का कोयला यूज़ नहीं कर सकता, जो रूर वैली है जर्मनी की, वहाँ का वो कोयला यूज़ नहीं कर सकता। एंड उस वक्त एक बहुत अच्छी सेइंग Mackinder ने बोली कि Germany defeated does not mean Germany is destroyed, कि आपने जर्मनी को हरा तो दिया है, इसका मतलब ये नहीं है कि जर्मनी कंप्लीटली उद्ध्वस्त हो चुकी है, जर्मनी अभी भी है एंड जर्मनी ऊपर उठ सकती है। तो आप देखिए सर मैडम, आप थोड़ी संभालिए खुद को, आप जर्मनी को कर्टेल करने के लिए कुछ ना कुछ आपको करना पड़ेगा। इसीलिए Mackinder ने क्या किया, अपने पाइवोट एरिया को थोड़ा सा बदल दिया, क्योंकि उसे लगा कि यार ये थोड़ा सा गड़बड़ है एंड, uh, इसके बाद जर्मनी अगर कुछ कर सकता है तो मुझे थोड़े मॉडिफिकेशंस करने पड़ेंगे, थोड़े लोगों को और अच्छे से बताना पड़ेगा कि यार पाइवोट एरिया कितना ज़्यादा ज़रूरी है एंड हम जर्मनी को इसे कैप्चर करने के लिए नहीं दे सकते। तो Mackinder ने क्या किया, जो पाइवोट एरिया था उसको Mackinder ने थोड़ा सा चेंज किया। सो वो जो चेंज पाइवोटेड एरिया था उसी को हम लोग अभी कहेंगे Heartland. तो देखते हैं कि ये Heartland बेसिकली है क्या। तो अगर हम अभी Heartland देखते हैं तो Mackinder ने क्या किया, अगर हम लोग रशिया पे जूम इन करें तो रशिया पे तीन बड़ी नदियां बहती हैं, रशिया में तीन बड़ी नदियां बहती हैं, उनको हम लोग कहते हैं river Ob, river Yenisei and river Lena.
अगर मैं आपको ये मैप में दर्शाने की कोशिश करता हूँ, कोशिश इन द सेंस वो है मैप में, तो there is a river called as river Ob. तो आप ये जो नदी देख रहे हैं ये रिवर नदी है, ये रिवर नदी है जो यूराल्स के ईस्ट से बहती है। यहाँ पे बीच में you have a river called as Yenisei and ये जो रिवर है this is called as river Lena. So you have river Ob, you have river Yenisei and you have river Lena. तो Mackinder ने क्या कहा कि यार ये जो लेना के ईस्ट वाला साइड है, ये वाला, ये वाला साइड अभी कुछ मतलब का नहीं है बिकॉज ये हमेशा से बर्फ से ढका हुआ है एंड वहाँ पे बहुत ज़्यादा माउंटेनस टेरिटरी है, तो चलिए ये एरिया को हम लोग छोड़ देते हैं। तो Mackinder ने पाइवोट एरिया से इसको निकाल दिया, इसको निकाल दिया। तो Mackinder ने अभी क्या किया, Mackinder ने पाइवोट एरिया वेस्ट की तरफ बढ़ा दिया, Mackinder ने पाइवोट एरिया साउथ की तरफ बढ़ा दिया। तो वेस्ट की तरफ Mackinder ने कहाँ तक बढ़ाया, वेस्ट ने Mackinder ने एरिया को बढ़ाया बाल्टिक सी तक एंड साउथ में कहाँ तक बढ़ाया, ब्लैक सी तक। एंड ये जो नया रीजन आया अभी, इसको Mackinder ने पूरी तरीके से बोल दिया कि ये हमारा क्या है नया, ये हमारा नया Heartland है। तो ये रहेगा हमारा नया Heartland. ये पूरा एरिया बन गया अभी Heartland, ये पूरा एरिया अभी बन गया। एंड Mackinder के हिसाब से ये जो एरिया था इसको बहुत ज्यादा डिसप्रोपोर्शनेट स्ट्रेटेजिक एडवांटेज था। क्यों? बिकॉज बाल्टिक सी से आप नॉर्वेजियन सी की तरफ कनेक्ट हो सकते हैं, ब्लैक सी से आप बॉस्फोरस स्ट्रेट लेके, आप दार्दानेल्स लेके मेडिटेरेनियन पे कनेक्ट हो सकते हैं, मेडिटेरेनियन सी से आप जिब्राल्टर लेके अटलांटिक को कनेक्ट हो सकते हैं। एंड रिसोर्सेज के मामले में तौबा तौबा, यहाँ पे नेचुरल गैस, यहाँ पे फॉरेस्ट, यहाँ पे टिम्बर, यहाँ पे क्रूड ऑयल तो बहुत अच्छे से था। तो Mackinder ने फिर से नई अभी स्लोगन दी कि he who controls the East Europe, जिन्होंने ईस्ट यूरोप पे कब्जा कर लिया, ईस्ट यूरोप मीन्स यूरोप के ईस्ट वाला पार्ट, वो क्या करेगा, वो Heartland पे कब्जा रखेगा। एंड जिसने Heartland को कब्जा कर लिया वो पूरे दुनिया पे साम्राज्य बना सकता है। एंड बेसिकली हिटलर ने यही किया। हिटलर ने जब वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ तो हिटलर ने सबसे पहले यहाँ पे कॉकेकस रीजन के ऑयल फील्ड्स कैप्चर कर लिए। एंड जैसे हिटलर ने कॉकेकस ऑयल फील्ड्स कैप्चर किए, हिटलर ने अपना पूरा ध्यान Heartland की तरफ घुमा दिया। एंड यही हिटलर की सबसे बड़ी गलती हो गई। वो, वो अलग डिस्कशन हो जाता है कि वो हिटलर की गलती क्यों थी, बिकॉज हिटलर ये जान ही नहीं पाया कि वहाँ पे मार्शी लैंड है, वहाँ पे दलदल है। एंड अगर आप विंटर्स पे वहाँ पे जाएंगे एंड वो जो एरिया है वहाँ पे विंटर्स में ज़्यादातर बारिश होती है, तो आपकी टैंक्स, आपकी कारें वहाँ पे धंस जाएंगी। तो वो गलती हो गई हिटलर से, बट हिटलर ने ये किया। तो Mackinder अगर आप देखेंगे तो एक तरीके से वो ज्योतिष है। <laughs> तो किसी को बैठ के कोई थ्योरी अगर लिख रहा है, कोई पेपर लिख रहा है ना, और वो फ्यूचर इवेंट्स सही में बता पा रहा है तो हम लोग उसको ज्योतिष ही कहेंगे। तो आप ऐसे बोल सकते हैं कि Mackinder दुनिया के सबसे पहले geography वाले ज्योतिष थे जिन्होंने फ्यूचर इवेंट्स जानने की कोशिश की और उन्होंने जो लिखा वो सही हो गया, एंड वो सही तो अभी भी हो गया, 2022 में वो सही हो गया। रशिया यूक्रेन का युद्ध शुरू हो गया। रशिया यूक्रेन का युद्ध किस वजह से शुरू हो गया? अगेन फिर से Heartland को बढ़ाने के लिए, because Russia को पता है कि अभी क्लाइमेट चेंज अगर हो गया तो साइबेरिया में साहब एग्रीकल्चर कहाँ से करेंगे। तो आते हैं हम लोग उस पर भी, बट वो फिर से सब बराबर हो रहा है। तो चलिए, तो ये हो गया 1919 का मॉडिफिकेशन जिसमें Mackinder ने Heartland का कंसेप्ट दिया। इसके बाद में उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी थ्री में Mackinder ने और एक मॉडिफिकेशन किया अपने थ्योरी में, एंड उन्होंने बताया the concept of Midland basin. तो चलिए देखते हैं कि ये कंसेप्ट ऑफ मिडलैंड बेसिन क्या है बेसिकली। अ, ये डेमो सेशन है इसलिए मैं चीज़ें लिख नहीं रहा हूँ, बट ये सारी चीज़ें मैं नॉर्मली लिखता हूँ बोर्ड पे। तो अभी बस मैं खाली आपको मॉडिफिकेशन बता रहा हूँ कि 1943 में जो मॉडिफिकेशन हुआ मिडलैंड बेसिन का, वो बेसिकली क्या था। चलिए देखते हैं। <clears throat> तो Mackinder ने क्या कहा कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद में नॉर्थ अमेरिका पिक्चर में आने लगा, नॉर्थ अमेरिका की इकोनॉमी बढ़ने लगी, नॉर्थ अमेरिका में इंडस्ट्रीज आने लगी, एंड जो यूरोपियन कंट्रीज थी, जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज थी, उनके साथ क्या होने लगा, उनका जो पहले साम्राज्य था वो धीरे-धीरे गिरने लगा। Why? Because decolonisation start हो चुका था, जिस पे इंग्लैंड, डच, पोर्तुगीज, स्पेनिश, जिन कॉलोनी से ये लोग खाना खा रहे थे, खाना इन द सेंस खाना किस तरीके का, पैसे का, रॉ मटेरियल्स का, सोना चांदी का। अभी आप लोगों ने देखा ना कि चार्ल्स का कोरोनेशन हुआ तो उनके ऊपर कोहिनूर डायमंड है, कोहिनूर हीरा आया कहाँ से है? तो जो ये पैसों की लूटमार थी वो लूटमार तो पूरी खत्म हो गई डीकोलोनाइजेशन के बाद में। तो वेस्ट यूरोप का सिग्निफिकेंस क्या होने लगा, कम होने लगा। सिग्निफिकेंस बढ़ने कहाँ लगा, नॉर्थ अमेरिका में। एंड अगर आप नॉर्थ अमेरिका को देखोगे साहब, अगर आप नॉर्थ अमेरिका को देखोगे मैडम, तो ये एक मिडलैंड बेसिन के तौर पे एक्ट करता है। क्यों? Because इसके ईस्ट में अटलांटिक ओशन है, इसके वेस्ट में पैसिफिक ओशन है, तो इसके बीच में आपको ये बेसिन मिल रहा है। तौबा, इसमें भी रिसोर्सेस हैं, इसमें भी बहुत अच्छे अच्छे फॉरेस्ट है, इसमें भी आपको क्रूड ऑयल मिलता है, इसमें भी आपको आयरन ओर मिलता है, मेटल्स मिलते हैं, कोल तो बहुत अच्छे क्वालिटी का कोल मिलता है आपको यहाँ पे। तो Mackinder ने क्या कहा कि अभी पूरा जो है, पूरा जो इंपॉर्टेंस है वो किस तरफ शिफ्ट होगा, मिडलैंड बेसिन की तरफ। एंड ये जो आप जो देख रहे हो बीच का अटलांटिक ओशन, ये बेसिकली समंदर नहीं रहेगा, this will be a unifier between West Europe and the Midland basin. And इसके बाद, इसके बाद जो कुछ होगा सर मैडम, वो ये दोनों ब्लॉक्स मिलके करेंगे। तो ये Mackinder ने 1943 में ही कहा दिया, एंड जो आज सच हो रहा है, अगर आप देखेंगे तो पूरा वेस्टर्न यूरोप नॉर्थ अमेरिका का हिस्टोरिक अलाय है, एंड अभी वो, वो अलाय है, वो एक ब्लॉक रिप्रेजेंट करते हैं।
एंड उसी का ट्रांसलेशन आज आप देख रहे हो, जो नाटो वॉर चल रहा है, NATO North Atlantic Treaty Organization and NATO and Russia के बीच का जो वॉर चल रहा है, वो वॉर इसी वजह से चल रहा है बिकॉज पूरी की पूरी जो सिग्निफिकेंस आ गई अभी उसमें नॉर्थ अमेरिका पिक्चर में आ गया। तो Mackinder ने यही कहा कि अभी आपको मिडलैंड बेसिन को इग्नोर करके चलेगा नहीं, जो फ्यूचर इवेंट्स होंगे उसमें मिडलैंड बेसिन का बहुत बड़ा हाथ रहेगा। एंड यही हुआ। इसके बाद वर्ल्ड वॉर के बाद में आप सब जानते हैं शीत युद्ध शुरू हुआ, कोल्ड वॉर शुरू हुआ एंड उसमें क्या हुआ, राइवलरी रही बिटवीन यूएसए एंड यूएसएसआर एंड उसमें यूएसए के साथ कौन था, वेस्टर्न यूरोप। तो देखिए फिर से Mackinder एक ज्योतिष के तौर पे साबित हो गए, जिसमें उन्होंने वर्ल्ड वॉर वन प्रेडिक्ट किया, वो हुआ, वर्ल्ड वॉर टू प्रेडिक्ट किया, वो भी हुआ। जो भी स्ट्रेटेजीज हुई पूरे दुनिया की, वर्ल्ड वॉर टू के बाद में कोल्ड वॉर हुआ, वो भी Mackinder ने वहां पे प्रेडिक्ट कर लिया। तो इस तरीके से ये Mackinder की पहली geopolitical theories थी जिसमें Mackinder ने सबसे पहले बताया concept of world islands, pivot area के बारे में उन्होंने बताया। फिर 1919 मॉडिफिकेशन में उन्होंने Heartland लाया। क्यों लाना पड़ा उन्हें Heartland? बिकॉज जर्मनी का जो डोमिनेंस है वो धीरे धीरे बढ़ रहा था। वो डर रहे थे कि अरे जर्मनी कुछ ना कुछ करेगा एंड वहां से ईस्ट से जापान भी कुछ ना कुछ करेगा। उसको हम लोग जापानीज येलो पेरिल कहते हैं। जापानीज जो थे वो काफी रूथलेस थे, जिस गांव में जाते थे वहां के पूरे गांव को वो डिस्ट्रॉय कर जला डालते थे पूरा, आदमियों का कत्ल, औरतों को किडनैप करके। आपको तो पता है कि कैसा दुर्व्यवहार होता है फिर प्रिजनर्स ऑफ वॉर एंड औरतों को किडनैप करके। तो वो सारी चीजें बात की बात है, बट आपको ये समझना पड़ेगा ये जो थ्योरी क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है। ये थ्योरी इस वजह से इतनी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो थ्योरी आज भी प्रैक्टिकली अप्लीकेबल है। कैसे अप्लीकेबल है? अगर आप आज का युद्ध देखोगे जो रशिया एंड यूक्रेन के बीच का चल रहा है, तो वो रशिया और यूक्रेन का बीच युद्ध चल किस वजह से रहा है? ओके, ये आपको मीडिया में पता नहीं चलेगा क्योंकि मीडिया जो है वो अलग पिक्चर पेंट करता है एंड जो असलियत में होता है वो काफी अलग होता है। तो अगर आप ये ब्लैक सी रीजन देखेंगे, ठीक है, अगर आप देखेंगे कि ये जो नदी है नाइपर रिवर जो यूक्रेन से बहती है, ईस्ट के ईस्ट में पूरा स्टेपी रीजन आता है आपका, पूरा स्टेपी रीजन आता है। एंड ये रीजन जो है यूक्रेन का, ये यूरोप का अराउंड थर्टी परसेंट ग्रेन सप्लाई करता है। तो पूरे यूरोप में जो आपको व्हीट सप्लाई थर्टी परसेंट आपको इसी रीजन से आता है। एंड रशिया ने सबसे पहले क्या किया? रशिया ने सबसे पहले 2015 में क्राइमिया एनेक्स किया। उसके बाद रशिया ने ध्यान किस तरफ किया? ये इस तरफ किया। क्यों? क्योंकि रशिया को पता है साहब कि एक बार क्लाइमेट चेंज हो गया तो ये एरिया में हम लोग एग्रीकल्चर कर ही नहीं सकते। इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है, खाने के लिए कुछ नहीं है, फूड सिक्योरिटी नहीं रहेगी तो आप क्या खाक देश चलाओगे? बिकॉज किसी भी देश के लिए फूड सिक्योरिटी सबसे पहले आती है, बाद में बाकी की सिक्योरिटीज आती है। तो इसलिए रशिया ने ये युद्ध शुरू किया, जिसको रशिया ने स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन बोला, बट वो स्पेशल ऑपरेशन नहीं है। एंड देखिए जो Mackinder ने कम से कम सौ साल पहले प्रेडिक्ट किया वो फिर से सही हो गया कि जो Heartland पे कब्जा रखेगा वही पूरे दुनिया में कब्जा रखेगा। एंड रशिया क्यों कर रहा है ये? Because रशिया को फूड सिक्योरिटी सता रही है। इसलिए सबसे पहला काम रशिया ने क्या किया युद्ध शुरू करने के बाद? सबसे पहला काम रशिया ने 350 मिलियन टन्स, 350 मिलियन टन्स गेहूं चुरा लिया यूएस यूक्रेन के ईस्ट से। एंड वो गेहूं कहाँ गया आप सबको पता है। आप देखिए ना साहब, ये जस्ट आप एक पॉइंट समझिए, ये कितना दुर्लभ, दुर्लभ नहीं बोलूंगा मैं इसे, ये कितना अचंभित करने वाला पॉइंट है कि दो देशों के बीच युद्ध चल रहा है, रशिया एंड यूक्रेन के बीच। इन दोनों देशों के ऑफिशियल्स टर्की में मिल रहे हैं। क्यों? बिकॉज उन्हें नीचे लीबिया में ग्रेन सप्लाई करना था। तो टर्की में दो कंट्रीज के बीच युद्ध चल रहा है, वो दो ऑफिसर्स मिल रहे हैं टर्की में, इस्तांबुल में। क्यों? ताकि यूक्रेन से ग्रेन शिपमेंट जाए नीचे में। तो देखो यूक्रेन फूड सिक्योरिटी के हिसाब से कितना इंपॉर्टेंट देश है दुनिया के लिए। इस वजह से रशिया ये सब जानता है एंड इसलिए ये बड़ा युद्ध इस तौर पे चल रहा है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आपको ध्यान में रखनी है कि हिस्ट्री रिपीट करती है खुद को, तो आप प्लीज ये geopolitical theories को हिस्ट्री रिपीट करते इस तौर पे लीजिएगा। तो ये तो सारा मैंने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बता दी Mackinder की थ्योरी के बारे में। तो थोड़ा सा हम लोग ना क्रिटिकल एनालिसिस भी कर लेते हैं कि Mackinder कहाँ पे गलत हो गया एंड Mackinder बेसिकली क्या प्रेडिक्ट नहीं कर पाए। अभी आप सब जानते हैं कि जो Mackinder की थ्योरी है वो किस पे बेस्ड है, लैंड पावर पे। बट क्या आज के दिन में खाली लैंड पावर्स युद्ध कर रही है? आज के तौर पे क्या खाली युद्ध आर्मी करती है, कन्वेंशनल आर्टिलरी, कन्वेंशनल मिलिट्री करती है? नहीं। आज के युद्ध किस में हो रहे हैं? आज के युद्ध स्पेस में हो रहे हैं, आज के युद्ध इकोनॉमिक युद्ध हो रहे हैं, ट्रेड वॉर्स हो रहे हैं, साइबर वॉर्स हो रहे हैं। तो जो युद्ध का जो थ्रेट्स है और जो युद्ध का जो थिएटर है उसको हम लोग वॉर थिएटर कहते हैं, थिएटर ट्रिक्स चेंज होते जा रहा है। तो Mackinder ये नहीं जानता। एंड Mackinder ने वर्ल्ड वॉर टू में जो जर्मनी ने उधम मचाया एयरक्राफ्ट कैरियर्स बना के, एयरप्लेन्स बना के, वो उधम वो जान ही नहीं पाए। तो Mackinder का अगर आप क्रिटिकल इवैल्यूएशन मुझे पूछोगे कि सर Mackinder कहाँ गलत हो गए, तो Mackinder ने जो सी पावर्स को निगलेक्ट करके गलती कर दी वो उनको भारी पड़ गई। भारी इन द सेंस ऐसा नहीं कि वो गलत है उनकी थ्योरी, बट उनका रोल उन्हें काउंट करना चाहिए था। एंड वही रोल Spykman ने काउंट किया कि चलिए देखिए आप सी पावर्स को भी ध्यान में लीजिए, बिकॉज इक्कीसवीं सदी में सी पावर्स जिनके पास बड़े-बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर्स है वही दुनिया पे राज करेंगे। एंड वही चीज़ आज के तौर पे बहुत तरीके से सच हो रही है। एंड Mackinder ने जो थिएट्रिक्स बताया कि वो कन्वेंशनल मिलिट्री वॉर रहेगा, लैंड पे आके दो देश की आर्मी फाइट करेंगी, वैसा अभी नहीं होता है। अभी जो कुछ होता है वो किस तरीके से होता है, जो थिएट्रिक्स है वो कंप्लीटली चेंज हो चुका है। एंड इसका मैं आपको सबसे उम्दा एग्जांपल दूंगा, 2020 की जो बात है, 2020 सबको पैंडेमिक ईयर के तौर पे याद है, बट 2020 की जो सबसे बड़ी न्यूज़ थी वो थी war between Azerbaijan and Armenia. वो जो वॉर था वो एक रूम में बैठ के लड़ा गया था, रोबोट्स भेजे गए थे, एआई वो वॉर लड़ रहे थे। तो आगे जाके ऐसा ही कुछ होने वाला। तो Mackinder ये चीज़ें कंसिडर नहीं कर, तो आपको Mackinder की थ्योरी पॉजिटिव साइड से भी याद रखनी है, नेगेटिव साइड से भी याद रखनी है। नेगेटिव आप कैसे याद रखोगे कि जो थिएट्रिक्स है वो अभी चेंज हो रहे हैं, जो वॉर करने के तरीके हैं वो अभी चेंज हो रहे हैं, तो फ्यूचर में लैंड पावर उतना डोमिनेट कर सकता है या नहीं भी कर सकता है। क्योंकि अगर आप खाली लैंड के तौर पे देखेंगे तो पाइवोट एरिया को कैप्चर करके आपको खाली रिसोर्सेस मिलेंगे, बट आज के तारीख में जो रिसोर्सेस है वो सारे डिजिटल हो चुके हैं। तो डिजिटल रिसोर्स के तौर पे Mackinder की थ्योरी उतनी वैलिड नहीं। तो चलिए देखते हैं अभी Spykman ने क्या कहा। निकोला Spykman ने बोला कि ये जो Mackinder साहब बोल रहे हैं कि लैंड पावर, लैंड पावर ये गलत है, आप खाली लैंड पावर पे कैसे फोकस कर सकते हो। तो Spykman ने अपनी थ्योरी दी। Spykman के थ्योरी का नाम था थ्योरी ऑफ रिमलैंड। एंड ये जो थ्योरी थी साहब, ये Spykman ने अराउंड 1940 में दी। 1940 में उन्होंने थ्योरी दी। उन्होंने एक फिर से किताब लिखी geography ऑफ पीस, जिसमें उन्होंने थ्योरी का जिक्र किया रिमलैंड का, ठीक है। geography ऑफ पीस नाम था उस बुक का। ये येल यूनिवर्सिटी यूएसए से बिलोंग करते हैं। तो निकोला Spykman ने कहा कि मैं Mackinder को नहीं मानता हूँ। तो वो बेसिकली Mackinder के कंटेम्प्रेरी थे, उन्होंने Mackinder की थ्योरी को डिसरिगार्ड कर दिया। उनका मानना था कि आप लैंड पावर्स को ही क्यों देख रहे हो, आप सी पावर्स को देखो। 20वीं सदी, 21वीं सदी, यहाँ पे डोमिनेंट पावर्स कौन है? नेवल पावर्स। उसे हम लोग ब्लू वाटर नेवी कहते हैं। अगर आपकी देश की नेवी पूरे चारों ओशंस में फैली हुई है एंड अगर वो पूरे ओशंस में डोमिनेट एग्जर्ट कर रही है, डोमिनेंस एग्जर्ट कर रही है, तो आपका जो साम्राज्य है वो काफी बड़ा हो जाता है। इस वजह से जो Mackinder ने रिमलैंड का कंसेप्ट दिया, जो तो रिमलैंड का कंसेप्ट क्या था बेसिकली, जो Mackinder इनर क्रिसेंट कहते थे वो ही Spykman ने मॉडिफाई करके उसको रिमलैंड बोल दिया। तो Mackinder के हिसाब से जो इनर क्रिसेंट था वही Spykman के हिसाब से क्या था, रिमलैंड। सो रिमलैंड बेसिकली अगर मैं दर्शाना चाहूंगा तो ये पूरा एरिया हो गया, ये पूरा एरिया, ओके, ये पूरा एरिया हो गया हमारा रिमलैंड का। बट।
Spykman कहते हैं कि ये जो पाइवोट एरिया है जो बोल रहे हैं, Heartland एरिया जो Mackinder बोल रहे हैं, कुछ काम का ही नहीं है। क्यों काम का नहीं है? Because कौन जाना चाहेगा ऐसे दुर्लभ एरिया में जहाँ पे टेम्परेचर्स विंटर में जाओगे तो माइनस साठ, अरे भाई माइनस साठ में क्या ही करोगे आप, एंड समर्स में जाते हो तो फिर से वहाँ पे दलदल हो जाती है। एंड आप बोल रहे हो कि ये एरिया एक्सेसिबल नहीं है, ये एरिया एक्सेसिबल नहीं है, बट क्या ये एरिया सही में एक्सेसिबल नहीं है क्या साहब? देखिए <laughs> Mackinder के लिए ना ये कहावत बहुत ज़्यादा लागू होती है कि दुनिया गोल है साहब, what goes around comes around. Mackinder साहब ये देखना थोड़ा सा भूल गए, उनकी ज्योतिष विद्या थोड़ी सी देखना भूल गई कि दुनिया गोल है। तो आप ये जो पाइवोट एरिया के बारे में बात कर रहे हो, अरे ये पाइवोट एरिया तो नॉर्थ अमेरिका के वेस्ट शोर से डायरेक्टली एक्सेसिबल है ना, बेरिंग स्ट्रेट है यहाँ पे, यहाँ से पाइवोट एरिया तो डायरेक्टली एक्सेसिबल है। अगर हम लोग थ्री डी अर्थ देखते हैं, अगर मैं आपको घुमा के लेके जाता हूँ तो देखिए साहब ये एरिया देखिए। अब आप मुझे बताइए कहाँ से ये पाइवोट एरिया एक्सेसिबल नहीं है? ये पाइवोट एरिया तुरंत यहाँ से एक्सेसिबल है, है ना। तो बस क्या करना है आपको, यहाँ से जंप करना है। तो यहाँ पे Mackinder की ज्योतिष विद्या थोड़ी सी गड़बड़ा गई एंड इसलिए रिमलैंड का जो कंसेप्ट है Spykman का, वो बेसिकली वो है जो Mackinder इनर क्रिसेंट कहते हैं। एंड हेंस रिमलैंड जो था वही चीज आज के तौर पे आपको देखी जा सकती है। क्यों? Because आज के डेट में जो भी बड़ी-बड़ी पावर्स है वो सब कहाँ पे अपना डोमिनेंस एग्जर्ट कर रही है, वो सारी पावर्स अपना ओशंस में डोमिनेंट एग्जर्ट कर रही है। क्यों? अगर आप ये बॉस्फोरस स्ट्रेट देखेंगे तो बॉस्फोरस स्ट्रेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टर्की के हिसाब से, मेडिटेरेनियन सी रूट के हिसाब से यहाँ से बहुत ज़्यादा ट्रेड जाता है। यहाँ पे आपके पास सुएज कैनल है, यहाँ पे आपके पास रेड सी है, यहाँ पे आपके पास बाब अल मंडब स्ट्रेट है, यहाँ पे आपके पास स्ट्रेट ऑफ होमरूज है, ये पर्शियन गल्फ है, ये अरेबियन सी है, ये इंडियन ओशन है। अगर आप धरती को और घुमाएंगे तो आपके पास यहाँ मलाक्का स्ट्रेट है, यहाँ पे आपके पास साउथ चाइना सी है। तो ये सारी लोकेशंस आज न्यूज में क्यों है? Because हर कोई अभी ओशनिक रीजन्स में डोमिनेंस एग्जर्ट करने की कोशिश कर रहा है। चाइना का belt and road initiative, India का Bharatmala, Sagarmala project, piracy, okay, Malacca strait, okay. आप सब जानते हैं सुएज कैनल में एक शिप अटक गया था एवरग्रीन नाम से, तो कितना लॉस हुआ। Because आज की तारीख में जो आपका पॉलिटिकल डोमिनेंस है वो आता किससे है? ये नहीं कि आप कौन सी जमीन को हड़प के बैठे हुए, आपके पास जमीन कौन सी, वो इससे आता है कि आपका ट्रेड कैसा है, आपकी इकोनॉमी फंक्शन कैसी कर रही है, आपके पास business to business contact, people to people contact, आपके बायलैटरल ट्रेड इनिशिएटिव्स कैसे है बाकी दिशा के साथ में। आज का जो युद्ध, आज का जो सिनेरियो है आज का जो प्रेजेंट स्टेटस है वो ब्लॉक ओरिएंटेड है। आज के डेट में ब्लॉक्स बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, जैसे एशियन हो गया। तो ये एशियन ब्लॉक जो है Association of South East Asian Nations, तो ये एशियन ब्लॉक बहुत मायने रखता है आज के दौर पे। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक वर्ल्ड, उन्होंने एक फ्री मार्केट बना रखा है, उन्होंने एक फ्री मार्केट बना रखा है। फ्री मार्केट मीन्स वहां पे ना ही टैक्सेस लगते हैं इंपोर्ट पे, ना ही एक्सपोर्ट पे टैक्सेस लगते हैं। जैसे यूरोपियन यूनियन हो गया, फिर से ये एक बहुत बढ़िया ब्लॉक बन गया। एक ही करेंसी है साहब, यूरो, जो पूरे 28 देशों में चलती है। तो आप देखिए आज के तारीख में ब्लॉक्स ये बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। एंड आज के तारीख में जो वॉर परसेप्शन है वो कहाँ शिफ्ट हो चुका है, समंदरों में। इसलिए आज के तारीख में अगर आप मुझसे पूछेंगे कि सर Mackinder की थ्योरी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या Spykman की, तो रिमलैंड का कंसेप्ट थोड़ा ज़्यादा आज के तौर पे देखा जा सकता है। बट अगर आप रीजनली जाओगे, अगर आप लैंड पावर्स की तरफ से देखोगे तो Mackinder की चीज़ आज भी मायने रखती है। तो ये दो theories थी, the Heartland theory and the Rimland theory by Mackinder and Spykman. Both of these theories are very important geopolitical theories. इसको आप एक कहाँ एक सेंटेंस में अगर मैं समराइज करूंगा तो इतिहास खुद को दोहराता है। बस वही चीज़ मैं कहना चाहूँगा। एंड I hope कि मैंने जो भी चीज़ें बताई है आप सभी को समझ में आ गई होगी। एंड मैं इसी तरीके से ये सारी चीज़ें पढ़ाऊंगा डिटेल्स में। अभी हमने थोड़ा थोड़ा सा, यानी ज़्यादा डिटेल में हम लोग जाने में कोशिश नहीं की, बट जितनी एंट्रीज थी मैंने बताने की आपको कोशिश की। तो I thank you StudyIQ team for listening to me. And ये दो theories है, ये theories बहुत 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 मायने रखती है, because ये पहली theories थी जिन्होंने geo strategic significance and geopolitical importance and dominance, ये सारी चीज़ों को दुनिया में आगे लाया। ओके, तो अब तक की ये चीज़ें किसी ने डिस्कस नहीं की थी, but after Mackinder, after Spykman ये चीज़ें बहुत ज़्यादा डोमिनेट करने लगी। एंड वर्ल्ड वॉर के बाद में जो यूएस के प्रेसिडेंट्स थे, जैसे Harry S Truman, Ronald Reagan, John F Kennedy, उन्होंने लिटरली Spykman के थ्योरी को यूज किया है। उन्होंने Spykman के थ्योरी को पढ़ा है, उनके पॉलिटिकल एडवाइजर्स ने वो theories पढ़ी है एंड उन्होंने वो theories को यूज में लाने की कोशिश की है एंड उन्होंने यूज भी की है चाइना को कर्टेल करने के लिए, रशिया को कर्टेल करने के लिए। क्यों? Because जो ग्लोबल वेस्ट है वो कम्युनिज्म से डरता है साहब, तो उस वजह से आज की तारीख में भी ये theories मायने रखती है। Okay, thank you.
StudyIQ IAS अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।